Welcome to our official YouTube channel Exam Concept पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे TGT PGT exam 2022-23 की, जो है इसमें अपडेट है, क्योंकि आपके बहुत से कमेंट जो है इससे रिलेटेड आ रहे थे कि सर TGT PGT exam कब होगा, और वो कमेंट हमारी पुरानी वीडियो पड़े हुए थे। तो इसको लेके अभी का क्या अपडेट है, अभी मान लीजिए दिसंबर चल रहा है, दिसंबर ये वीडियो आपको मिल रही है ट्वेंटी फर्स्ट दिसंबर को, इसका अपडेट हम दे रहे हैं। जानिए पूरा अपडेट। अगर इस वीडियो को आप दो से तीन मिनट का होने वाला है, छोटी सी वीडियो की अंत तक देखेंगे तो आपके सारे जो लीगल पॉइंट है और जो वैलिड पॉइंट है उस पर डिस्कस करेंगे, और एग्जाम की डेट क्या हो सकती है कि कब आपके exam exact exam TGT PGT का कब तक होने के चांसेस है, पूरा जो हमारे चारों तरफ एटमॉस्फेयर बना हुआ है TGT PGT को लेके। मैं इस वैकेंसी की इसलिए बात कर रहा हूँ क्योंकि इसमें तेरह लाख लोगों ने करीब करीब फॉर्म भरा है और सबका यूपी के जितने भी लोग हैं इस फॉर्म को डाले हैं जो बीएड होल्डर हैं। तो एक उनके मन में जुलाई से पढ़ रहे हैं, जुलाई से ये कंटिन्यू तैयारी में लगे हुए हैं। एक बार कहा गया कि नवंबर में एग्जाम हो जाएगा, अक्टूबर में हो जाएगा, उसके बाद दिसंबर आएगा, दिसंबर बीत गया, अब बताया जा रहा है कि फेब में होगा। तो बच्चों के मन में ये है कि तैयारी करें तो करें कब तक, कब तक एक ही सब्जेक्ट को पढ़ें। तो इस वीडियो में थोड़ा सा दो तीन वैलिड पॉइंट हैं कि एग्जाम कब होंगे, इसको देखते हैं। अगर पहली वैलिड पॉइंट है कि जो हमारा माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड है, इसमें कोई भी मेंबर नहीं है। अभी इनकी दस लोगों का मेंबर होते हैं, दस में के दस मेंबर की वैकेंट पूरी सीट खाली है। पहली जो इम्पोर्टेंट वैलिड पॉइंट है। दूसरी वैलिड पॉइंट है कि सीटों की संख्या चार हज़ार एक सौ तिरासी तिरासी एक तिरसठ सॉरी तिरसठ पद हैं जो पोस्ट आए हुए हैं, जो काफ़ी कम पोस्ट हैं उस पर वैकेंसी इस बार की आई हुई है। और जो हमारे वागे जो वागेश कुमार हैं, वरीश कुमार हैं, सॉरी वीरेश कुमार जो चेयरमैन है, वो सेवन अप्रैल को कार्य विमुक्त हो रहे हैं या रिटायर हो रहे हैं। उनका सेवन अप्रैल तक ही कार्य है, उनका डेट है जो होने वाला है। अभी जो अंदर से हमारी सूचनाएं निकल के आ रही हैं, जो हम लोग वहाँ के सचिव से मिले, चाहे हम वीरेश कुमार की बात कर लें, चाहे नवल किशोर की बात कर लें, कि जिससे भी हमारी जो जो मुलाकातें हुई, चाहे वीरेश कुमार से कर लें, तो ये सब लोगों के पास क्या है कि आयोग के चमचे बने फिर वहाँ पे बैठे हुए हैं, इनके पास कोई नहीं है। वेटिंग देने के नाम पे सब एग्जाम प्रक्रिया बोल रहे हैं कि इस महीने कर देंगे, इस महीने कर देंगे। कुछ लोगों को उपापों की स्थिति फेब में एग्जाम हो जाएंगे, तो उनके लिए जो लोग कह रहे हैं फेब में हो जाएंगे, ठीक है, आप लोग तैयारी करते रहें, आपकी तैयारी अच्छी, एग्जाम फेब में कैसे हो जाएंगे जबकि आयोग मेंबर नहीं है। तो पहली बात देखिए, मैं वैलिड हंड्रेड परसेंट वैलिड चीज़ बताऊंगा, एग्ज़ाम कब होगा, कब होगा, ठीक, इस पे हम लोग बात करेंगे एग्ज़ाम कब होगा। तो देखिए पहली बात कि जब तक मेंबर नहीं आ जाएंगे, यानी दस के दस मेंबर या दस में कोरम के लिए पाँच मेंबर भी जब तक नहीं आ जाएंगे, ठीक, तब तक आपकी एग्जाम की प्रक्रिया आगे नहीं बढ़ने वाली है। वीरेश कुमार अकेले इतने मतलब उनके अंदर रिस्क लेने की क्षमता नहीं है कि सरकार के विरोध में जाकर वो एग्जाम डेट घोषित करे। बस वह आप लोग से बचने के लिए कि विद्यार्थी एक महीना शांत हो जाए, दो महीना शांत हो जाए, फिर देखा जाएगा, फिर देखा जाएगा, ऐसा काम है। जब तक सरकार नहीं चाहेगी, यानी यूपी गवर्नमेंट जब तक वहाँ से मेंबरों को नहीं भेजेगी या कोई एडवाइजरी नहीं जारी करेगी, तब तक वीरेश कुमार एग्जाम डेट नहीं देंगे। तो फरवरी में जो लोग कह रहे हैं, तीसरा वैलिड पॉइंट कि जब तक लोग, जो लोग बता रहे हैं कि फेब में एग्जाम होंगे, तो आप लोग मान के चलिए कि फेब में एग्जाम नहीं होंगे। नब्बे परसेंट चांस है कि फेब में एग्जाम नहीं होंगे, क्योंकि दिसंबर बीत गया, कोई एग्जाम की सूचना नहीं। ये एग्जाम से कम से कम पैंतालीस दिन पहले सूचना देंगे ही देंगे, तो उसके भी सूचना नहीं दे रहे हैं, तो ये मान के चलिए नहीं होने वाले हैं। देखिए नौ जनवरी को, देखिए अब एग्ज़ाम कब होंगे ये जान लीजिएगा कि नौ जनवरी को हाई कोर्ट में केस लगा हुआ है एग्ज़ाम से रिलेटेड। जब तक इसकी सुनवाई नहीं होगी तब तक एग्ज़ाम की सूचना नहीं, यानी नौ जनवरी तक आपके पास कोई सूचना नहीं आएगी। अगर नौ जनवरी को सब कुछ सही रहा तो यह बीस जनवरी तक इनके यहाँ मेंबर आने के जो बात सरकार की इच्छा है कि अगले साल मेंबर भेजेंगे, तो 20 जनवरी तक मेंबर आएंगे। उनकी मीटिंग भी तुरंत नहीं होगी, मीटिंग के लिए भी एक डेट निर्धारित जाएगी, यानी जनवरी में इनकी पहली मीटिंग हो जाएगी और यह डिस्कस किया जाएगा कि एग्ज़ाम हो गए कि नहीं होंगे। तो अब उस पर से एग्ज़ाम जो होंगे उसमें डेट देखी जाएगी कि डेट में एग्ज़ाम के लिए खाली है, क्योंकि डिफरेंट लेवल पे, इंडिया लेवल पे और यूपी पीसीएस का, लधिना सेवा, कई सारे एग्ज़ाम लगते हैं, तो उस दिन नहीं होगा। तब तक आ जाएगी बोर्ड का एग्ज़ाम, यानी बोर्ड के एग्ज़ाम को लोग सबसे ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। तो बोर्ड का एग्ज़ाम होने जा रहा है, तो मान के चलिए कि बोर्ड का एग्ज़ाम मार्च में चलेगा, फरवरी मार्च तक चलेगा, अप्रैल भी ये लोग एग्ज़ाम की कॉपियों को लेके रहेंगे अप्रैल। तो हमारा जो एग्ज़ाम होने की पॉसिबिलिटी बन रही है, तो आप इस वीडियो को स्क्रीनशॉट लेके रख लीजिए। जो भी लोग कह रहे हैं मई या जून, इससे पहले आपका एग्ज़ाम नहीं हो पाएगा। मई में या तो डेट दे दें या जून में आपको एक डेट मिल जाए। तो टीजीटी और पीजीटी का एग्ज़ाम आपका मई और जून में जाना तय है, लगभग फिक्स हो गया है कि फिक्स्ड हो गया है कि उस समय अब जाना तय है, फिक्स्ड है। मई और जून में इसका एग्ज़ाम फिक्स्ड हो गया है कि मई में होगा। तो आप लोग जो कमेंट कर रहे थे कि सर एग्ज़ाम कब होगा, तो इसके लिए आप लोग अपनी तैयारी में जुड़ जाएं। और आपको एक लंबा समय मिल रहा है कि मई से जून में एग्ज़ाम जाएंगे तो जाएंगे, चाहे इसके लिए कुछ भी करना पड़े। आप लोग मई जून की स्थिति साफ स्पष्ट रहेगी, क्योंकि आयोग जाना तय है, क्योंकि मई जून में इसलिए क्योंकि छः अप्रैल को चले जाएंगे तो एक महीने से डेढ़ महीने में आपके मेंबर आएंगे, तब तक एग्जाम की डेट की घोषणा होगी। और यह भर्ती पूरी साल लेने वाली है, मतलब दो हज़ार तेईस का पूरा का पूरा साल आपका जाने वाला ज्वाइनिंग लेते लेते। अप्रॉक्स मुझे डर लग रहा है कि यह दो हज़ार चौबीस में कहीं ना कहीं आपको ले जाकर ज्वाइनिंग देने की कोशिश करेंगे। ये अब तक पूरा अपडेट था। इससे रिलेटेड अगर कोई आपके मन में जिज्ञासाएँ हैं, अगर आपके कोई हमारी वीडियो को लेके कुछ आपको लग रही हो कि हमारी जानकारी गलत है, तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, वहाँ पर रिप्लाई आपको प्रॉपर मिलेगा। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।